जो इंपॉर्टेंट बदलाव आपको करना चाहिए और जो बदलाव आएगा उस पर बात करने आ जाए। इंपॉर्टेंट वीडियो ध्यान से सुनना। उसमें क्या चेंज लाऊं सर, कैसे बदलाव लाऊं उसमें, सर एग्जाम strategy में क्या चेंज लाना पड़ेगा जो मैं अभी तक कर रहा था वो, और उसके बाद कि कट ऑफ में क्या चेंज आएगा, इन तीनों पे बात करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। चैप्टर आपको टफ लग रहा है, पहले अगर छोड़ भी देते थे थोड़ा विकल्प की वजह से लॉस कम होता था, अब लॉस बहुत ज्यादा होगा। मीडियम लगेंगे, कुछ ईजी लगेंगे, मीडियम ईजी तो तुम कवर कर ही लेते हो, टफ कभी कभी छोड़ देते हो, उन्हें अब छोड़ना नहीं है, किसी भी कीमत पे अब उन्हें छोड़ना नहीं है। NTA ने पैटर्न में बदलाव करा है, क्या है आप सब लोग जानते हैं, उसको बताने नहीं आया हूं क्योंकि वो तो आप सब लोग सुन चुके हैं कि 10 में से अब 5 सवाल जो पहले करने होते थे, अब ऐसा विकल्प हमारे पास कुछ भी नहीं है क्योंकि कोविड के दौरान करा गया था। पर इससे बदलाव क्या करना है सर हमें, हम जैसी पढ़ाई सुनते आ रहे थे अपने सीनियर्स का जो 2-3 साल से सुन रहे थे, उसमें हमें क्या बदलाव करना चाहिए। जो इंपॉर्टेंट बदलाव आपको करना चाहिए और जो बदलाव आएगा उस पर बात करने आ जाए। इंपॉर्टेंट वीडियो ध्यान से सुनना, काम की बात है, क्योंकि बहुत छोटा सा आपका बदलाव आपके नंबर में बदलाव लाता है और नंबर में बदलाव हजारों की रैंकों में बदलाव लाता है और वो सिलेक्शन के मापदंड को बिल्कुल बदल देता है। इसलिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान से सुनिएगा, एंड तक सुनिएगा, अच्छे से सुनो कि इंपैक्ट ऑफ न्यू चेंज, मेरे हिसाब से इसमें तीन चीजों में आपको बदलाव लाना बहुत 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 आवश्यक है। क्या बदलाव है ध्यान से समझें। पहली बात, सेल्फ स्टडी में क्या चेंज लाना पड़ेगा उस पर बात करी जाएगी। एग्जाम strategy में क्या चेंज करना पड़ेगा वो बदलाव बताऊंगा आपको, और कट ऑफ पे क्या फर्क पड़ेगा। तो तीनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई मैं कैसे पढ़ रहा हूं उसमें क्या चेंज लाऊं सर, कैसे बदलाव लाऊं उसमें, सर एग्जाम strategy में क्या चेंज लाना पड़ेगा जो मैं अभी तक कर रहा था वो, और उसके बाद कि कट ऑफ में क्या चेंज आएगा। इन तीनों पे बात करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। टाइम कम खराब करते हुए आगे बढ़ते हैं। पहली बात करते हैं कि अगर हम बात करें तो सेल्फ स्टडी में क्या चेंज लाना है सर, सेल्फ स्टडी में क्या चेंज लाना है। मैं आपको इसमें दो इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे लगती है वो मैं आपको बताता हूं। पहला पॉइंट, सेल्फ स्टडी में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी तक हम कई बार बच्चों को बोलते हैं बेटा कोई बात नहीं, उन 10 वालों में अगर तूने कोई चैप्टर कम पढ़ा भी है और तूने उसे छोड़ भी दिया तो भी कोई खास फर्क नहीं पड़ता। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर मान लीजिए कुल मिलाकर JEE में अगर अपन बात करें लगभग लगभग 100 चैप्टर हैं, 100 में से 5-7 चैप्टर मैंने छोड़ भी दिए और 10 में से अगर उसमें से कोई सवाल आया तो मैं उनको स्किप कर सकता हूं, ठीक है, बात बन जाएगी। 10 में से 5 ही तो करने थे सेक्शन बी में, ठीक। पर अब यह कहना है कि 100% कंप्लीशन ऑफ सिलेबस जरूरी है, वरना आपकी कंप्लीशन ऑफ सिलेबस बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। 100% कंप्लीशन करना पड़ेगा सर सिलेबस का, बिल्कुल कंफर्म। पहले आप छोड़ देते थे कि वो विकल्प आता था, पर सर कुछ चैप्टर टफ लगते हैं, कुछ मीडियम लगते हैं, कुछ आसान लगते हैं, जाहिर सी बात है। अगर मैं आपसे बोलूं तो आपको कुछ चैप्टर कैसे लगते हैं टफ, पहले हम कभी कभी बोलते थे यार कोई बात नहीं टफ बहुत ज़्यादा लग रहा है छोड़ दे, नए पैटर्न के हिसाब से JEE मेन के लिए, पर अब ऐसा नहीं है। और ईजी, ये तो आप पहले भी कवर करते थे मीडियम और इजी, तो अब अगर अपन बात करें तो टफ को आप छोड़ नहीं सकते, पर जो सर टफ लग रहे हैं वो तो हमें सर समझ ही नहीं आते। मैं सिर्फ आपसे कहना चाहता हूं कि इस टफ में आपको, अगर आपको चैप्टर टफ लग रहा है, अच्छा टफ कौन से चैप्टर होते हैं, कई बार बच्चे पूछते हैं। देखो कोई टफ नहीं होता, किसी के लिए कोई चीज़ टफ होती है, किसी के लिए कोई चीज़ आसान होती है। तो हो सकता है जो दूसरे बच्चे को टफ लग रहा हो तुम्हें आसान लग रहा हो, और जो उसे आसान लग रहा हो वो तुम्हें टफ लग रहा हो। तो सर हम क्या करें जो तुम्हें टफ लगता है। मान लीजिए मुझे रोटेशनल टफ लगता था, जब मैं ट्वेल्थ में था तो मुझे रोटेशन थोड़ा टफ लगता था और मुझे <clears throat> मैथ्स में थोड़ा इंटीग्रेशन में टफ लगा करता था। बाद में वो जब पढ़ा तो आसान लगने लगा, खैर वो एक अलग बात है। अब मैं कह रहा हूँ जो चैप्टर आपको टफ लगता है उसका आपके फॉर्मूला बेस्ड सवाल गलत नहीं होने चाहिए। मतलब ध्यान समझे, मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूं समझो, टफ चैप्टर टफ सवाल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, जो चैप्टर तुम्हें टफ लगता है, जो तुम्हें टफ लगता है, जो तुम्हें मीडियम में तुम्हें इजी टीचर को क्या टफ लगता है, दुनिया को टफ लगता है, उससे कोई लेना देना नहीं, मुझे क्या टफ लगता है उस चैप्टर के भी फॉर्मूले तो तुम्हें याद होने चाहिए। मान लीजिए तुम्हें रोटेशनल टफ लगता है, रोटेशनल में ऐसा सवाल आ जाए कि साहब बताइए एक रिंग है, इसका रेडियस are है, बताइए इस एक्सिस के अबाउट इसका क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, या डिस्क है इसका इस एक्सिस के अबाउट क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा। जो बच्चे पढ़ते हैं वो जानते हैं आसान सवाल है, पर ऐसा सवाल आ सकता है बाय the way आगे इतना आसान सवाल और तुमने गलत कर दिया क्योंकि तुमने रोटेशन टफ मान के छोड़ दिया था, तो तुम्हें बहुत नुकसान होगा। जैसा कि मैं कहता हूं कि ये नंबर की नहीं रैंक की लड़ाई है, तो ये बहुत बड़ा नुकसान होगा। मैं कह रहा हूं जो चैप्टर आपको टफ लग रहा है, पहले अगर छोड़ भी देते थे थोड़ा विकल्प की वजह से लॉस कम होता था, अब लॉस बहुत ज्यादा होगा। तो टफ चैप्टर के भी फॉर्मूला बेस्ड सवाल, फॉर्मूले याद होने चाहिए, फॉर्मूले याद होने चाहिए। इसमें आप कोई गड़बड़ नहीं कर सकते हो, फॉर्मूले याद होने चाहिए। मतलब टफ में से टफ जो चैप्टर जो तुम्हें लगता है उसका अगर इजी सवाल आ जाए तो तुमसे होना चाहिए। इंपॉर्टेंट बात है, 100% कंप्लीशन ऑफ सिलेबस करना है। क्या सारे चैप्टर एक ही स्तर पे आएंगे ऐसा जरूरी नहीं है। हमें क्या कुछ टफ लगेंगे, कुछ मीडियम लगेंगे, कुछ इजी लगेंगे। मीडियम इजी तो तुम कवर कर ही लेते हो, टफ कभी-कभी छोड़ देते हो, उन्हें अब छोड़ना नहीं है, किसी भी कीमत पे अब उन्हें छोड़ना नहीं है। दूसरी बात जो मैं इसमें आपको कहना चाहता हूं, इसी में सेल्फ स्टडी में सेकंड पॉइंट जो मैं आपको कहना चाहता हूं वो ये है कि अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो जो सेक्शन बी आपके आता है उसमें ना, सेक्शन बी जो आता है आपका अमूमन उसमें जो सवाल होते हैं वो कैलकुलेशन बेस्ड होते हैं। कैसे होते हैं? कैलकुलेशन बेस्ड अमूमन। अमूमन क्या, क्योंकि उनमें वैल्यूज डालनी होती है तो कैलकुलेशन बेस्ड होते हैं। यानी कि सेकंड strategy ये कहती है सेल्फ स्टडी में कि कैलकुलेशन पे बहुत काम करना है, क्योंकि अब कैलकुलेशन स्किप नहीं हो सकती। कैलकुलेशन मस्ट बी स्ट्रांग, हालांकि पहले भी जरूरी थी पर अब और इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई है। कैलकुलेशन मस्ट बी स्ट्रांग मतलब किसी भी कीमत पे आप वीक कैलकुलेशन अफोर्ड नहीं कर सकते।
किसी भी कीमत पे आप भी कैलकुलेशन अफोर्ड नहीं कर सकते। फिर मैं कह रहा हूं, सिर्फ मेहनत करने से सिलेक्शन नहीं होगा, नए एनवायरनमेंट के हिसाब से खुद को ढालना बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा एनवायरनमेंट में बदलाव करा गया एग्जाम के बदलाव में, वो बदलाव आपको समझ में आना चाहिए। ध्यान सुनना मेरी बात, क्या जो आपका सेक्शन बी है उसमें कैलकुलेटिव सवाल आते हैं, यानी कि उसमें पहले विकल्प मिला करते हैं, कम कैलकुलेशन वाला अटेम्प्ट कर लिया, बड़ी कैलकुलेशन वाला छोड़ दिया। अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि विकल्प तो है ही नहीं, अब तो सारे सवाल करने हैं, यानी कि आपकी कैलकुलेशन स्ट्रांग होनी चाहिए और 100% कंप्लीशन आपकी सेल्फ स्टडी की आपका टारगेट होना चाहिए। अगर चैप्टर टफ भी लगे तो भी उसके फॉर्मूले सारे याद होने चाहिए, ताकि उस टफ से अगर आसान सवाल आ जाए तो हमारा सही होना चाहिए। ठीक है, हाँ सर, ये बात क्लियर है। दूसरी बात मैंने क्या बोली, ये थी सेल्फ स्टडी की STRATEGY में बदलाव। ठीक, सेकंड बदलाव क्या था, ध्यान से सुने। सेकंड बदलाव था एग्जाम की STRATEGY में। एग्जाम STRATEGY, जो आपका बी पॉइंट जो मैंने आपको लिखा था, सेकंड पॉइंट जो मैंने आपको लिखा था वो था एग्जाम STRATEGY। हाँ सर, एग्जाम STRATEGY पे बात करनी बहुत जरूरी है। एग्जाम STRATEGY जो आप पहले करते थे उससे क्या बदलाव लाना है वो मैं आपको बताना चाहता हूं। अगर आप ध्यान से देखो तो माइनस फिफ्टीन क्वेश्चन हो गए अब, मतलब माइनस फिफ्टीन का हुआ। पहले नब्बे आ रहे थे, अब कितने आएंगे, पिचहत्तर। पहले भी पिचहत्तर करने थे, करने अभी भी पिचहत्तर ही है, पर क्या पंद्रह क्वेश्चंस कम पढ़ने पड़ेंगे? कम पढ़ने पड़ेंगे। हाँ, पर ये तो सबको ही कम पढ़ने पड़ेंगे, कम पढ़ने पड़ेंगे। हाँ सर, बिल्कुल आप सही बोल रहे हो। क्या अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो एक एवरेज बच्चे का ये करीब करीब दस मिनट बचाएगा, दस से बारह मिनट बचाएगा। ये किसी का आठ, किसी का दस, किसी का बारह, मैंने एवरेज ले लिया कितना, दस। दस मिनट बचाएगा। जो पहले हम कर रहे थे उसमें क्या पढ़ने के टाइम में बचाएगा, क्या ये दस मिनट बचाएगा? हाँ सर, ये बिल्कुल सही बात है कि ये दस मिनट बचाएगा। अगर ये दस मिनट बचा रहा है तो ये दस मिनट कहाँ जाएंगे? क्या इससे हमारी सवाल करने की जो कैपेबिलिटी है वो बढ़ेगी? नहीं। इससे हमारा क्या बढ़ेगा, ध्यान समझना। अगर आप पहले जो फर्स्ट अटेम्प्ट करते हो, मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, फर्स्ट अटेम्प्ट करते हैं। कोई बच्चा ये टारगेट लेके चलता है कि मैं तीन घंटे का पेपर है, फर्स्ट अटेम्प्ट मैं दो घंटे ढाई घंटे में या ढाई घंटे में कंप्लीट कर लेता हूँ, आधा घंटा मैं उन सवालों को करता हूँ जो मुझे टफ लग रहे थे या जिन पे मेरे को तुक्का मारना था या दो ऑप्शन को रूल आउट करना था या वापस को चेक करना था। तो फर्स्ट अटेम्प्ट टाइम हर बच्चे का अलग अलग होता है। किसी का दो घंटे पैंतालीस मिनट, किसी का दो घंटे पचास मिनट, किसी का ढाई घंटे, कोई बहुत इंटेलिजेंट हो तो सवा दो घंटे। First attempt time should be reduced by should be reduced by ten minutes. कई लोग कह रहे हैं सर हम तो कभी फर्स्ट अटेम्प्ट के बारे में सोचा नहीं, सोचना पड़ेगा, आपने नहीं सोचा है तो। क्या आप पहली बार में एक पेपर करते हो फिर उसको वापस थोड़ा बहुत चेक करते हो, क्या टफ सवालों को अलग रख लेते हो कि इसको मैं बाद में अटेम्प्ट करूंगा? ऐसा सब लोग करते हैं, ये बेसिक STRATEGY का पार्ट है। तो जो आपकी अभी की STRATEGY थी कि मान लीजिए आप <clears throat> पहले ये सोचते थे कि मैं ढाई घंटे में पूरा पेपर कर लूंगा, फिर आधे घंटे आखिरी के सवालों पर ध्यान दूंगा या टफ सवालों पर ध्यान दूंगा। अब आपसे रिक्वेस्ट है कि उस टाइम को दस मिनट से रिड्यूस कर लीजिए। क्यों? क्योंकि दस मिनट बच रहा है।
तो आपकी अगर पहले ढाई घंटे की स्ट्रेटेजी थी, अब अगर आप पहले ढाई घंटे में कर पाते थे उसको ढाई घंटे मत रखिए, वरना आपकी एफिशिएंसी कैसे बढ़ेगी, आपके नंबर कैसे बढ़ेंगे। हाँ सर, बात तो आपकी बिल्कुल सही है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आप फर्स्ट टाइम जो आपका जो फर्स्ट अटेम्प्ट टाइम है should be reduced by ten minutes. ये दस मिनट कहां काम आएंगे, यानी कि जो सवाल आपको टफ लग रहे थे या जिनको आप और टाइम देना चाहते थे, क्या उसमें दस मिनट और मिल गया है, क्या ये आपके नंबर को बढ़ाएगा? हाँ, अगर आप ध्यान से करोगे तो आपको जो टफनेस बढ़ी है because जो है आपके विकल्प कम हो गए हैं, पर आपके दस मिनट बच भी गए हैं ताकि आप अच्छे सवालों को अटेम्प्ट कर पाओ, जिनमें कैलकुलेशन ज्यादा हो उनको समय दे पाओ। हाँ, क्योंकि कई लोग क्या करते थे कि सेक्शन बी जो होता था उसके लिए एक टाइम अलोकेट रखते थे। उस टाइम अलोकेट को आप ये मान के चलिए, जो जो भी आप टाइम अलोकेट करते थे उसको तीन से पांच मिनट के बीच में कम कर लेना है, क्योंकि अब आपको सवाल कम पढ़ने हैं। जो सेक्शन बी में आप पहले पढ़ने में दस सवाल में टाइम लगाते थे ना, वहां पे दस मिनट बचेंगे, बाकी तो एज it is है बीस के बीस सवाल। जो आप आखिरी के सेक्शन में टाइम लगाते थे उसको आपको दस एक मिनट के करीब कम कर लेना है। क्यों? क्योंकि उस जगह आपका टाइम बच जाएगा उन तीनों सेक्शन में मिला के, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में और मैथ्स में। हाँ सर, ये बात आपकी बिल्कुल सही है। तो आपके माइनस पंद्रह जो सवाल होंगे तो आपका जो मेजर पॉइंट है वो ये है कि first attempt time should be reduced by ten minute, should be reduced by ten minutes. अच्छा, हम एक बात और कहते थे आपको, क्या कहते थे जो हम पहले कहते थे, अब ये बदलाव है। क्या? जैसे व्यक्तिगत रूप से मैं बोलता था कि भाई सबसे पहले सेक्शन बी कर लो, क्योंकि उसमें सबसे पहले पांच सवाल छाड़ लो जो तुमसे हो सकते हैं, खटा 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 पांच कर लोगे तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, है ना। पहले हम बोलते थे कि सेक्शन बी पहले कर लो ताकि दस में से जो पांच आते हो वो आपसे हो जाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। हम जनरली ये बोलते हैं कि केमिस्ट्री पहले करनी चाहिए, ठीक है, केमिस्ट्री पहले करनी चाहिए और फिर आपकी जो है आपको फिजिक्स या मैथ्स करनी चाहिए, दोनों में से कोई भी एक, फिर लास्ट में मैथ्स करनी चाहिए, ऐसा हम अमूमन बोलते थे। ये सीक्वेंस को बदलाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, पर हम अमूमन ये बोलते थे कि JEE मेन में ना पहले सेक्शन बी कर लो, क्यों? ताकि दस सवाल जो आएंगे उनमें से पांच जो भी तुम्हारे को आते होंगे वो कर लोगे तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। पर अब तो कुछ ऐसा है नहीं, तो आप कुछ भी कर सकते हो। सेक्शन ए जो भी आपका पसंदीदा सब्जेक्ट है उसमें सेक्शन ए और सेक्शन बी जो आपको अच्छा लगे वो करें। बल्कि मैं आपको बार बार एक बात बोलता हूं कि जो आपको पहले सवाल आते हैं, मतलब सेक्शन ए सेक्शन बी को दोनों को ऐसे देखो, अब विकल्प वाले सेक्शन तो बचे ही नहीं। <clears throat> तो जो सवाल, मैं बार बार एक बात बोलता हूं, एग्जाम में पहला सवाल सबसे पहले अटेम्प्ट करना हो ऐसा कोई रूल नहीं होता। पहले पेज को देखिए, जो सबसे आसान सवाल लगे उसको करो, फिर पेपर पेज टू को देखिए, जो आसान लगे वैसे करिए, इस सीक्वेंस में फॉलो करिए। तो जो हम पहले बोलते थे कि सेक्शन बी करिए पहले, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। इक्वल लाइकली हो गए अब ये, ठीक है, इक्वल हो गए किसके अटेम्प्ट से, अटेम्प्ट स्ट्रेटेजी के हिसाब से, ठीक है, इक्वल हो गए। क्यों? किसी को भी पहले अटेम्प्ट करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
एक बात मैं बार बार आपको कहता हूं, बार बार क्या कहता हूं कि ये जितनी भी चीजें हैं ना, बच्चे बार बार उनसे सवाल नहीं होते तो वो थ्योरी पढ़ने लगते हैं। मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूं कि अभी क्या आपके विकल्प खत्म हो गए, अब सवाल पढ़ के आना ही चाहिए। अब सवाल पढ़ के आना ही चाहिए तो, तो प्रैक्टिस से ही आएगा ना। तो ज्यादा से ज्यादा सवाल करिए, ज्यादा से ज्यादा सवाल करिए। ये थ्योरी का नहीं एग्जाम है, सवाल का, सवालों का एग्जाम है ये। ये थोड़ी बात यहां से डिफरेंट है बट काम किए, सवालों का एग्जाम है JEE, थ्योरी का एग्जाम नहीं है, याद रखें। सवालों का एग्जाम है, प्रैक्टिस करिए, practice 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 जितनी कर सकते हो प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस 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 करते रहिए, ठीक है। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना फायदा होगा। टेस्ट पेपर की करिए, पीवाईक्यू से करिए, पीवाईक्यू करिए, टेस्ट पेपर करिए, खुद के क्वेश्चन बैंक बनाइए, पीवाईक्यू, टेस्ट पेपर्स सब कुछ करिए, टेस्ट पेपर्स करिए, सेल्फ मेड पेपर्स करिए, सेल्फ मेड पेपर्स करिए, बिल्कुल कंफर्म। ये बहुत ज़्यादा जरूरी है। कट ऑफ के बारे में बता दूंगा, टेंशन मत लो, ये बीच में मेरे को लगा कि बताना जरूरी है वीडियो, क्योंकि अगर जो बच्चे देख रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। सवाल करिए, थ्योरी पे ज़्यादा टाइम मत दीजिए। एग्जाम जब क्लास में जाते हो तो बहुत सारी थ्योरी ऑलरेडी पढ़ रहे होते हो, घर आके सवाल ज़्यादा करिए। बार बार कह रहा हूँ सवालों का एग्जाम है, ठीक है। तो प्रैक्टिस करिए। कई बच्चे जो हो सकता है ज़्यादा कोचिंग पे नहीं हो या जिनके पास रिसोर्सेज ना हो, तो उनसे उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर ये पीवाईक्यू टेस्ट पेपर और सेल्फ मेड पेपर्स वो करना चाहते हैं तो मोशन लर्निंग ऐप से कर लो। मोशन लर्निंग ऐप, चिंता मत करो, सब फ्री है। मोशन लर्निंग ऐप डाउनलोड करो, अगर जिसके पास रिसोर्सेज नहीं है वो करिए, सब कुछ अवेलेबल है, सब कुछ फ्री में, पीवाईक्यूज अवेलेबल है, टेस्ट पेपर्स अवेलेबल है, जो जो खुद से बना के आप कर सकते हो, अनलिमिटेड क्वेश्चन बैंक है, खुद उसमें से सवाल छाट के बना सकते हो, सब फ्री है, करिए। हम भी आपका सिलेक्शन चाहते हैं, हमारे को सबको शिक्षा नहीं दिया, हम क्यों सपोर्ट नहीं करेंगे, करिए इनको प्लीज, है ना, सब फ्री है ये, इनको करके भी सिलेक्ट हो सकते हो, कोई आपसे कोई जरूरी नहीं हर जगह पेमेंट करने की जरूरत पड़े, करिए इनको, पर करिए जरूर। जिनके पास प्रैक्टिस के रिसोर्स नहीं है जरूर से करिए। वापस मैं अपनी बात के ट्रैक पे आता हूं कि पैटर्न चेंज हो गया है, तीन चीजों में बदलाव की आवश्यकता थी, सेल्फ स्टडी, सेल्फ स्टडी की स्ट्रेटेजी में, एग्जाम की स्ट्रेटेजी में, और लास्ट जो एक और बात इंपॉर्टेंट है, और मैंने बीच में बोला कि एग्जाम है सवालों का, किसका, सवालों का। और थर्ड चीज जो बच्चे अमूमन पूछते हैं वो है सर कट ऑफ का क्या होगा। ठीक, जो मेरा व्यक्तिगत आकलन है कि अगर पेपर का लेवल वही रहता है, स्ट्रेटेजी चेंज हो गई है, तो मुझे ऐसा लगता है कि cut off for one to one thousand rank will be same, मतलब cut off will be same almost, ठीक है, will be same, ठीक। ये एक हजार से लेकर एक हजार से लेकर करीब पचास हजार तक, पचास हजार तक ये वापस थोड़ी कट ऑफ घटेगी, Cut off decreases slightly, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा अगर मैं ऐसा मान रहा हूँ, क्योंकि आ, पेपर का लगभग लेवल वही है, तो दस एक हज़ार से लेकर पचास हज़ार तक में लगभग चेंज आएगा। इस पैटर्न को अगर कोई ढंग से नहीं समझा तो जिसकी रैंक पचास हज़ार आनी थी वो हो सकता है एक लाख हो जाए, और अगर उसने ढंग से समझ लिया तो हो सकता है उसकी रैंक पचास हज़ार की जगह पाँच हज़ार हो जाए। जो मैंने बोला है अगर वो उसे ध्यान में रखेगा तो। कट ऑफ को लेके बहुत ज़्यादा वैसे तो मैं जरूरत नहीं है, क्योंकि एग्जाम मार्क्स का भी नहीं है, ये एग्जाम किसका है, परसेंटाइल का। तो आप रिलेटिवली कैसा परफॉर्म करोगे उस पर बहुत मैटर करता है, और रिलेटिवली तब अच्छा परफॉर्म करोगे जब रियलिटी में आप सवालों को ध्यान से पढ़ोगे, समझोगे और उन्हें करोगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा किसकी प्रैक्टिस करनी है, सवालों की। किसकी? सवालों की। आशा करता हूं ये वाली बात तुम्हें समझ में आई होगी। पैटर्न तुम पहले से ही जान चुके हो। पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, अगर दोनों काम करोगे तो जरूर सफल होगे, पक्के से, है ना। याद रखना इस बात को, पक्के से याद रखना है कि पढ़ना भी पड़ेगा, लड़ना भी पड़ेगा, प्रण भी करना पड़ेगा। और एक बहुत अच्छी कविता मुझे याद आ गई ऐसे बोलते बोलते, वो मैं तुम्हें सुना देता हूँ कि युद्ध नहीं जिनके जीवन में, कि युद्ध नहीं जिनके जीवन में, वो भी बड़े अभागे होंगे। कि युद्ध नहीं, मतलब ये बात मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको मेहनत करनी पड़ती है, आपको, हमको, सबको जो जीवन में सफल होना पड़ता है उन्हें मेहनत करनी पड़ती है। तो युद्ध है मेहनत का, कि युद्ध नहीं जिनके जीवन में, वो भी बड़े अभागे होंगे, या तो प्रण को तोड़ा होगा या फिर रण को छोड़ा होगा। यानी कि कौन वो अभागे हैं जो इस युद्ध से वंचित रह गए, इस मेहनत के युद्ध से, सफलता के युद्ध में जो सफल नहीं हुए, वो कौन है? जिन्होंने या तो प्रण तोड़ दिया होगा यार मेरे से नहीं हो रहा, या फिर रण ही छोड़ दिया होगा कि यार मुझे करनी ही नहीं है। ठीक है, तो युद्ध नहीं जिनके जीवन में, वो भी बड़े अभागे होंगे, या तो प्रण को तोड़ा होगा या फिर रण को छोड़ा होगा। मैसेज में लिख दो कि सर ना तो हम रण को छोड़ेंगे ना हम प्रण को तोड़ेंगे, और प्रण करते हैं कि इसी साल सेलेक्ट होके बताएंगे। मेरी बहुत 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 शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं, क्योंकि मेरा व्यक्तिगत अस्तित्व भी सिर्फ आप ही लोगों की वजह से है। निरंतर वादा करता हूँ इसी तरीके से आपके लिए मेहनत करता रहूँगा। जो जो आपके लिए लायक वाली चीज़ है, मेरे और भी बहुत सारे स्ट्रेटेजी वीडियोज़ हैं, उन्हें जरूर देखिए। बहुत सारे वो मोटिवेशनल नहीं होंगे, हो सकता है उनकी रील्स कम भागें, पर वो काम के बहुत हैं। स्ट्रेटेजी वीडियोज़ जरूर देखिए। Thank you.